उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दौरे पर है। Saharanpur मुजफ्फरनगर में मुख्यमंत्री के कई कार्यक्रम हैं। Saharanpur में सबसे पहले मुख्यमंत्री आएंगे और उसके बाद यहां पर करीब दो घंटे चालीस मिनट रहने के बाद वो मुजफ्फरनगर के लिए रवाना होंगे। मुख्यमंत्री के दौरे में क्या कुछ खास है वो मैं आपको बता देता हूं। Saharanpur में सबसे पहले मुख्यमंत्री पुलिस लाइन में यहां पर लैंड करेंगे और उसके बाद जनप्रतिनिधियों के साथ यहां पर वो, अ, पुलिस लाइन के सभागार में ही एक मीटिंग जो है वो यहां पर कर, करेंगे, जिसके बाद यहां से सीधे वो सर्किट हाउस जाएंगे। सर्किट हाउस में विकास कार्यों के साथ साथ जो कानून व्यवस्था की जो समीक्षा है वो मुख्यमंत्री जो है वो यहाँ पर करेंगे। लेकिन सूत्र यह भी बताते हैं कि जिस तरह से पिछले कुछ दिनों से लगातार पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो गुटबाजी चल रही है, तमाम नेता एक दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, तो उन नेताओं के साथ भी मुख्यमंत्री की जो है मुलाकात यहाँ पर होगी और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री उनका जो गुस्सा है, उनका जो आक्रोश है, उनको शांत करने की कोशिश जरूर करेंगे, क्योंकि पार्टी अभी से दो हज़ार सत्ताईस के चुनाव में जुट गई है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश की दस विधानसभा सीटों पर अभी उपचुनाव होना है, जिसको लेकर तमाम जो तैयारियां हैं पार्टी की तरफ से लगातार की जा रही हैं। खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इन दस विधानसभा सीटों पर जहां पर उपचुनाव होना है उनकी कमान खुद संभाले हुए हैं और शायद यही वजह है कि आज पूरे वेस्टर्न यूपी को साधने के लिए मुख्यमंत्री आज Saharanpur और मुजफ्फरनगर के दौरे पर रहेंगे। Saharanpur के बाद मु-, अ, मुख्यमंत्री, अ, मुजफ्फरनगर जाएंगे, जहां पर एक वो रोजगार मेले का जो है वो उद्घाटन जो है उनकी तरफ से जो है वो किया जाएगा। साथ ही साथ करीब पाँच हज़ार से ज़्यादा, अ, बेरोजगार युवकों को नियुक्ति पत्र जो है वो मुख्यमंत्री की तरफ से सौंपे जाएंगे। इसके अलावा जो छात्र हैं, मेधावी छात्र हैं, उनको भी मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन और टैबलेट जो है वो मुख्यमंत्री की तरफ से दिए जाएंगे। देखा जाए तो आज का दौरा बेहद खास है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आज मुख्यमंत्री रहेंगे। सबसे पहले Saharanpur में जनप्रतिनिधियों के साथ यहाँ पर वार्तालाप होगी, उसके बाद विकास कार्यों के साथ साथ कानून व्यवस्था की समीक्षा जो है वो मुख्यमंत्री की तरफ से की जाएगी। फिर उसके बाद मुजफ्फरनगर पहुंचकर भी मुख्यमंत्री जो है वहाँ पर भी रोजगार मेले के उद्घाटन के साथ साथ ही जब जनप्रतिनिधि है उनसे यहाँ पर बात करेंगे। Saharanpur में बताया जा रहा है कि Saharanpur में मुख्यमंत्री से मिलने वालों की एक बड़ी लिस्ट जो है वो तैयार हो चुकी है। भारतीय जनता पार्टी के जितने भी जो नेता हैं वो यहाँ मुख्यमंत्री से मिलने वाले हैं। साथ ही साथ उन लोगों को भी यहाँ पर बुलाया गया है जिनमें आपस में कई दिनों से मनमुटाव जो है वो चल रहा है। कई तरह की खबरें आपने पहले भी देखी होंगी कि Saharanpur भारतीय जनता पार्टी में किस तरह की ख-, कलह जो यहाँ पर चल रही है। तो कहीं ना कहीं जो यहाँ पर दो गुट बनते हुए दिखाई दे रहे हैं उनके साथ भी मुख्यमंत्री की यहाँ पर बातचीत होगी और वो कहीं ना कहीं उनका आक्रोश जो है वो शांत करने की कोशिश जो है वो करेंगे। मुख्यमंत्री की जनप्रतिनिधियों के साथ बैठक के बाद क्या कुछ होगा ये हम आपको बाद में बताएंगे, लेकिन देखा जाए तो आज का जो दौरा है मुख्यमंत्री का वो बेहद ही खास होने वाला है। TV9UP के लिए Saharanpur से विकास कपिल।